गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं सुंदरलाल सैनी, सहायक आचार्य S N B Ed college Nawalgarh, online classes में आपका स्वागत करता हूँ। अपना सब्जेक्ट है भाषा एवं पाठ्यचर्या। भाषा एवं पाठ्यचर्या बीएड फर्स्ट ईयर के लिए। तो अपना टॉपिक चल रहा है भाषा के प्रकार में मौखिक भाषा। मौखिक भाषा का अर्थ जो है अपने पढ़ लिया, मौखिक भाषा का महत्व अब जो है अपन पढ़ेंगे। यानी आज का अपना टॉपिक रहेगा कि मौखिक भाषा अगर अपन जो है चयन करते हैं, मौखिक भाषा का अपन जो है चयन करते हैं, तो मौखिक भाषा का महत्व क्या है, इस भाषा को जो है क्यों चयन करें, आखिर इस भाषा में जो है इस माध्यम में ऐसा क्या है कि मौखिक भाषा का ही चयन किया जाए। तो मौखिक भाषा का महत्व या दो, मौखिक भाषा का महत्व एवं दोष, अर्थात मौखिक भाषा से क्या फ़ायदा है एवं मौखिक भाषा को उपयोग करते हैं तो इससे हानियाँ क्या है। तो मौखिक भाषा का लाभ एवं हानि, इसकी महत्ता एवं इसके दोष। तो सबसे पहले जो है आज अपन बात करते हैं मौखिक भाषा का महत्व। मौखिक भाषा से मतलब क्या है कि अपने को सबसे पहला फ़ायदा होता है कि समय की बचत होती है। कोई भी संदेश है, कोई भी इस प्रकार का मान लो कि अपने अंदर जो भाव है उसको अपन जो है मान लो एक तो लिख कर व्यक्त करते हैं तो काफ़ी टाइम लगता है उसको लिखने में, लिपिबद्ध करने में। अगर अपन जो है मौखिक रूप से मुख से उच्चारित करके उस भाव को, उस संदेश को, उस विचार को जो है संदेश प्राप्त करता तक दूसरे व्यक्ति तक मान लो कि पहुंचाते हैं तो एक तरह से समय की बहुत अधिक बचत होती है। तो मौखिक भाषा का पहला जो है हमारे लिए फ़ायदा, ये लाभ या महत्व ये है कि इससे समय की बहुत अधिक बचत होती है। मौखिक भाषा में समय की बचत होती है क्योंकि इसमें प्रति उत्तर एवं त्रुटियां होने जैसी संभावनाएं जो है नहीं होती हैं, इसलिए कम समय में अधिक से अधिक तथ्यों को जो है, संदेशों को संवाद के माध्यम से जो है जनता तक आसानी से पहुंचाया जा सकता है। दूसरा, मौखिक भाषा के लाभ में आता है प्रभावपूर्ण माध्यम। मौखिक भाषा का ये मान लो कि माध्यम जो है, मौखिक भाषा जो है अधिक प्रभावपूर्ण होती है। मौखिक भाषा अन्य भाषा माध्यमों की तुलना में अधिक प्रभावपूर्ण है। क्यों? क्योंकि एक दूसरे के सामने विचार विनिमय के कारण व्यक्तिगत माधुर्य आ जाता है, यानी कि व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को देखता है तो एक अलग ही मधुरता जो है आ जाती है और उसे मुख को, उस मुख्य अभिव्यक्तियों के निरीक्षण के द्वारा क्रियाओं और प्रतिक्रियाओं, व्यक्ति व्यक्ति की मनोवृत्ति को जो है आसानी से समझा जा सकता है। यानी व्यक्ति जो है संदेश देने वाला क्या एक तरह से संदेश देना चाह रहा है, संदेश प्राप्त करने वाले के विचारों को भी संदेश प्रदाता आसानी से पढ़ सकता है। ये इसके मौखिक, इसके हाव भाव जो हैं किस प्रकार के हैं, संदेश देने के बाद में उस पर क्या एक तरह से एक्टिविटी हो रही है उसका तुरंत अपने को पता पड़ जाता है। तो ये जो है एक तरह से प्रभाव डालने वाला माध्यम बताया। पहला है समय की बचत, दूसरा है प्रभावपूर्ण माध्यम मौखिक भाषा। अगला आता है समझने में आसानी। मौखिक भाषा का अपन उपयोग करते हैं अपने विचारों को, अपने संदेशों को देने में, तो आसानी से जो है मान लो संदेशों को, विचारों को समझा जा सकता है और समझने में बहुत ज़्यादा अधिक आसानी होती है। मौखिक भाषा में संदेश आसानी से समझ में जो है आ जाता है। यदि संदेश में कोई डाउट होता है, किसी प्रकार की कोई मान लो कि अपने अंदर जो है डाउट है, तो उसको तुरंत जो है क्लियर किया जा सकता है, उसका समाधान और या निवारण जो है तुरंत हो जाता है। अगला इसमें लाभ में आता है कि धन की बचत। मौखिक भाषा का उपयोग करते हैं संदेश देने में तो धन की भी अधिक बचत होती है। कैसे? लिखित भाषा का उपयोग करते हैं, लिखना पड़ता है अपने को, पेन पेंसिल ये डायरी वगैरह जो है इनकी आवश्यकता पड़ती है, तो इनको जो है अपन परचेज करते हैं तो काफ़ी अधिक जो है एक तरह से धन वेस्ट होता है। तो इसका मौखिक भाषा का महन महन जो महत्वपूर्ण महत्ता इसकी उपयोगिता में जो है मुख्य एक तरह से अपन जो है पॉइंट बोलें तो ये भी आता है कि धन की इससे बचत होती है। मौखिक भाषा में किसी प्रकार के यंत्र जैसे पेन, पेपर, टाइपराइटर इत्यादि इन सब की जो है आवश्यकता नहीं होती है, और न ही किसी तकनीकी विशेषज्ञ की जैसे टाइपिस्ट है, स्टेनोग्राफर है, इनकी जो है आवश्यकता होती है, इसलिए ये जो है लागत जो है नहीं आती है, तो ये सस्ता धन की बचत इसमें होती है। अगला आता है महत्व में परिशुद्धता एवं गति। मौखिक भाषा में संदेश को शुद्ध रूप में एवं तेज गति से दूसरे व्यक्ति तक जो है पहुंचाया जा सकता है। अगला आता है उचित नियंत्रण एवं निरीक्षण। मौखिक भाषा के उपयोग से जो है अब हम लोग जो है अपन एक तरह से मौखिक भाषा में उचित नियंत्रण निरीक्षण द्वारा संदेश की उपयोगिता को जांचा जा सकता है। जिस व्यक्ति को संदेश देना चाह रहे हैं उसका तुरंत एक तरह से क्या निरीक्षण हम कर सकते हैं कि ये संदेश जो है अपना सही दिशा में जा रहा है या नहीं जा रहा है। तो इस प्रकार जो है मौखिक भाषा के जो है महत्व के कुछ पॉइंट अपन ने पढ़े हैं। मौखिक भाषा को अपनाने से क्या एक तरह से क्या है, इसके फायदे हैं, इसकी उपयोगिता क्या है, मौखिक भाषा से अपने को क्या फ़ायदे हैं। तो समय की बचत होती है, बहुत अधिक समय बचता है, बहुत अधिक धन जो है उसकी बचत होती है, प्रभावपूर्ण माध्यम है, तेज गति से संदेश या विचार जो है दूसरे व्यक्ति तक जो है हम लोग पहुंचा सकते हैं। इस प्रकार इस माध्यम को जो है अपनाने से ये इतने सारे फायदे होते हैं। धन्यवाद।